Hello everyone, welcome to Vedemy. और आज की इस क्लास में हम अगेन सॉल्व करेंगे पीवाईक्यू cell biology के। तो यहाँ पर मैंने जो ऑप्ट करा है वो करें GATE XL में, जो हमारा जूलॉजी सब्जेक्ट होगा। अगर आप GATE XL में जूलॉजी सब्जेक्ट को ऑप्ट करते हैं तो ये पीवाईक्यू आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगे, तो आप इनको सॉल्व कर सकते हैं। इसके अलावा मेरा तो ये है कि आप GATE BT के भी सारे पीवाईक्यू सॉल्व कर लीजिए, GATE XL में जूलॉजी के भी और biochemistry के भी। ठीक, तो आज मैं हमें क्या जूलॉजी सब्जेक्ट के लिए करना है, तो इसी क्लास में मैं आपको जूलॉजी के पीवाईक्यू प्लस में जो हमारे biochemistry के, मतलब जो GATE XL के जितने भी cell biology वाले पीवाईक्यू हैं वो हम सॉल्व कर लेंगे। तो शुरू करते हैं। अब सबसे पहले ये क्वेश्चन है, ये यहाँ पर ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी टू का क्वेश्चन है। अब एक बात ये जान लीजिए, यहाँ पर जो 2010-11 में जो भी क्वेश्चंस आए हुए हैं वो कुछ कुछ क्वेश्चन ऐसे थे जो मिक्स कंसेप्ट के क्वेश्चंस थे, ठीक है। और यहाँ पर जो हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं वो प्योर हमारे कौन से क्वेश्चन है, वो है cell biology के। तो ऐसे अगर कोई क्वेश्चन है जो आपको नहीं समझ में आ रहा है तो वो मुझसे आप पूछ सकते हैं। तो ऐसा नहीं करना है कि सॉल्व नहीं करना है या यहाँ पर नहीं सॉल्व कराए, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं जो 2005 वाले पीवाईक्यू भी सॉल्व कर रहे होंगे, है ना। तो आप जितना ज़्यादा पीवाईक्यू सॉल्व कर पाओ वो सारे आप कर लीजिए, जितने आपसे सॉल्व हो रहे हैं, ठीक है। अदरवाइज आप मुझे डायरेक्टली मैसेज करके भी बता सकते हैं। बाकी बाकी सारे ही क्वेश्चंस बहुत बेसिक हैं तो दिक्कत तो नहीं होनी चाहिए, है ना। तो पहले देख लेते हैं कि क्वेश्चन क्या कह रहा है और ये इसके ऑप्शंस हैं। तो पहले ज़रा आप एक बार सॉल्व करने की कोशिश कर लीजिए। अब इस तरीके के जो क्वेश्चन है ना वो अगेन कॉमन सेंस के थ्रू ही सॉल्व होते हैं, क्योंकि ये कंसेप्ट जो है ना ये ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा आपसे डेप्थ में क्वेश्चन पूछा या बहुत कंसेप्चुअल क्वेश्चन। अब देखिए क्वेश्चन क्या कहा है, गोल्गी अपैरेटस है, इसका हमें पता है कि भैया इसको सेल्यूलर पोस्ट ऑफिस भी कहा जाता है क्योंकि ये डिस्ट्रीब्यूटर है, सबसे बड़ा डिस्ट्रीब्यूटर है इनसाइड द सेल. कहाँ किस प्रोटीन को डिस्ट्रीब्यूट करना है वो सारी मिनिस्ट्री गोल्गी अपैरेटस के पास है। ये क्या करता है, पैकेज करता है एंड ट्रांसपोर्ट करता है सेलुलर प्रोटीन को अक्रॉस द वेरियस ऑर्गेनल और आउटसाइड द सेल, जो हमारे एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स में कुछ प्रोटीन है वहां पर भी ये करेगा। इन जनरल क्या होता है कि Golgi is perinuclear in a location और ये क्लोजली एसोसिएटेड होता है आपके ईआर से, और एक केमिकल कंपाउंड है जिसे कहा जाता है मोनेसिन, मोनेंसिन। तो ये जो आपका मोनेंसिन है ये क्या करता है, इनिबिट करता है ऑल ट्रैफिकिंग फ्रॉम गोल्गी। तो यही जो लाइन है ये हमारी इंपॉर्टेंट लाइन है, बाकी का जो है वो पूरी कथा लिख दी गई है। अच्छा गोल्गी ये है, ये इसका फंक्शन है, वो हमें पता है। अब उनने क्या कहा है कि कोई एक केमिकल या इनिबिटर यूज किया गया जिसने क्या करा, जिसका नाम है मोनेंसिन, और इसने इनिबिट कर दिया है सारी ट्रैफिकिंग को। मतलब गोल्गी से जितना भी ट्रांसपोर्टेशन हो रहा था वेसिकल्स के थ्रू वो सारा इनिबिट कर दिया गया है।
अब क्या किया गया कि गोल्गी को विजुअलाइज किया गया फ्लोरोसेंस माइक्रोस्कोपी के through after the treatment with monensin. तो इनमें से कौन सा ऑप्शन है वो सही होगा? ठीक, तो आपको ये पता चल गया कि इसने क्या करा, ट्रैफिकिंग जो है मतलब प्रोटीन जो गोल्गी में शॉर्टिंग के लिए आए एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से, जब गोल्गी में प्रोटीन आ तो गया लेकिन अब ये बाहर नहीं निकल सकता है, मतलब इसने आने के लिए नहीं रोका है, इसने बस ट्रांसपोर्टेशन के लिए रोक लगा दी है। तो क्या होगा, फ्लोरोसेंस माइक्रोस्कोपी में देखेंगे तो क्या गोल्गी नजर ही नहीं आएगा, मतलब गोल्गी एब्सेंट हो चुका है सेल से, नॉर्मल गोल्गी दिखेगा, कोई अल्टरेशन नहीं दिखेगा, स्वेलिंग दिखेगी, स्वोलन होगा या फिर आपका फ्रेगमेंटेड होगा। तो देखिए अगर कॉमन सेंस लगाएं तो पहली चीज तो ये है गोल्गी एब्सेंट होगा नहीं, क्यों? क्योंकि ये जो ड्रग है ये फ्रेगमेंटेशन भी नहीं करा रहा गोल्गी में, तो ये ऑप्शन एक्सक्लूड हुआ। एब्सेंट भी नहीं होगा क्योंकि अगर ये फ्रेगमेंट होता या ये गोल्गी अपैरेटस को डिग्रेड कराता तो भले ऐसी कोई सिचुएशन होती कि भाई गोल्गी डिग्रेड हो गया और फिर बाद में उस गोल्गी को लाइसोसोम में ऑटोफेगी के थ्रू बाहर निकाल दिया सेल के, लेकिन गोल्गी तो डिग्रेडेड नहीं हो रहा, केवल क्या इनहिबिट हुआ है, प्रोटीन ट्रांसपोर्टेशन, तो नॉर्मल भी नहीं होगा। और ऑप्शन जो सी है कि स्वेल, मतलब अगर आप गोल्गी की साइज की बात करेंगे तो ये साइज जरूर इंक्रीज हो गई होगी। अब ये साइज क्यों इंक्रीज हो गई होगी, क्योंकि सारे प्रोटीन जो हैं वो अंदर की तरफ आ रहे होंगे। अब ये जो प्रोटीन है ये अंदर की तरफ आएंगे तो क्या होगा, जब अंदर में कोई चीज़ ज़्यादा स्टोरेज में होती है तो ऑब्वियस सी बात है वो सॉइल होती है, तो बिल्कुल वो फूल जाएगी साइज में। तो इस तरीके से जो ऑप्शन आपका थर्ड है वो ऑप्शन आपका सही है। तो इस तरीके के ऑप्शंस में बस आपको थोड़ा कॉमन सेंस लगाना रहता है, बाकी ऐसा कुछ नहीं कि बहुत कंसेप्चुअल आपसे चीज़ें पूछी गई हैं, बहुत बेसिक क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। तो इस तरीके से जो आपका ऑप्शन थर्ड है वो सही होगा। और अगेन मैंने आपका एक्सप्लेनेशन भी लिख दिया है, जो मैंने बताया है वही इसका एक्सप्लेनेशन है, तो आप इसको भी पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ज़रा, ये क्वेश्चन आपका 2013 का है। इसमें आपसे क्या पूछा गया है कि जब भी हम कंट्रोल मैकेनिज्म की बात करते हैं, कहाँ पे, यहाँ पर जीन एक्सप्रेशन की बात हो रही है, तो क्या पूछा गया है कि which one of the following key is a mode of the regulation of cell cycle. तो सेल साइकिल में जब हम रेगुलेशंस की बात कर सकते हैं तो क्या क्या हो सकता है। पहला कह रहे हैं transcription, mRNA processing, activation of protein function resulting from protein protein interaction and mRNA export.
तो देखो जो ट्रांसक्रिप्शन है, एमआरएनए प्रोसेसिंग है, एमआरएनए एक्सपोर्ट, ये बाद की बात है। अगर आप सेल साइकिल रेगुलेशन की बात करेंगे तो साइक्लिन एंड सीडीकेस जो आपके प्रोटीन कॉम्प्लेक्सेस थे, तो जो आपका साइक्लिन है प्रोटीन मॉलिक्यूल, जो आपके सीडीकेस है काइनेज जो एंजाइम अगेन प्रोटीन मॉलिक्यूल, तो इन दोनों में जब इंटरेक्शन होगा तो उससे आप सेल साइकिल रेगुलेशन आपकी होती है। तो ऑप्शन जो सी है वो बिल्कुल आपका करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें हमें क्या बताना है, करेक्ट पेयरिंग बतानी है। तो करेक्ट पेयरिंग में आप देखिए कि जैसे माइक्रोविलाई का क्या फंक्शन होता है, ये आपकी एलिमेंट्री कैनाल में प्रेजेंट होते हैं, जहां पर इनका फंक्शन क्या होता है, एब्जॉर्प्शन बढ़ाना, सरफेस एब्जॉर्प्शन बढ़ाना, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा जो आपकी न्यूट्रिएंट है उनको एब्जॉर्ब किया जाए। तो ये तो एकदम गलत है क्योंकि यहाँ पर ये इनगल्फमेंट की बात कर रहे हैं। साइटोस्केलेटन सेल माइग्रेशन में करता है, एकदम सही। पेरोक्सिसोम सेल्यूलर रेस्पिरेशन में करता है, ये गड़बड़ है। पेरोक्सिसोम बेसिकली डिटॉक्सिफिकेशन में होता है। न्यूक्लियोलस एमआरएनए ट्रांसक्रिप्शन, ये भी आपका ऑप्शन गलत है। तो इस तरीके से करेक्ट पेयरिंग है आपकी साइटोस्केलेटल की, तो आपका जो आंसर है वो होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसमें आपको पूछा गया है कि ये जो ऑप्शन है या जो आपके माइटोकॉन्ड्रियन होते हैं is not consider as a part of endomembrane system, उसके पीछे क्या रीजन है। तो आपको पता होना चाहिए कि एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में बेसिकली जो आपका ईआर है, आपके गोल्गी है, वेसिकल्स है, वो आपका पार्ट होते हैं एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम का। तो ऑप्शन क्या है, it does not undergo structural change, ये तो गड़बड़ है। It is not derive from ER और गोल्गी, इसी वजह से जो है आपके माइटोकॉन्ड्रियन है वो एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम का पार्ट नहीं है, क्योंकि एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम बेसिकली क्या है, एक ऐसा सिस्टम है जो मेम्ब्रेन के एनलार्जमेंट के थ्रू बना हुआ है। तो आपका जो गोल्गी है उसी से ईआर है उसी से जस्ट अटैच होता है आपका गोल्गी, और वही प्लाज्मा मेम्ब्रेन में वेसिकल्स का फॉर्म होता है और वेसिकल्स जो है आउटसाइड निकलती है, इसीलिए आपका ईआर गोल्गी और वेसिकल्स जो है वो एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम का पार्ट है। तो जो आपका ऑप्शन बी है वो इसका करेक्ट आंसर है। और ये सब तो पता नहीं क्या ही कह रहे हैं, it does not synthesize protein, इसका क्या मतलब है। It does not attach to the outer nuclear envelope, ये भी गड़बड़ है। अगर आपको इतना ही याद था कि एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में ईआर और गोल्गी है तो आपका जो ऑप्शन बी है आप उसको ऑप्ट कर सकते थे। नेक्स्ट देखिए, ये भी काफी बेसिक क्वेश्चन है जिसमें सिंपली पूछा गया है कि detoxification of alcohol occur in liver, जहां पर आपके पेरोक्सिसोमल एंजाइम जो है वो रिमूव करते हैं हाइड्रोजन का। तो आपको ऑप्शन दिए गए हैं और हमें चूज करना है कि किस तरीके की रिएक्शन वहां पर होगी। तो पेरोक्सिसोम में हमें सिंपल पता है ये करता क्या है, ये H2O2 को कन्वर्ट करता है H2O में प्लस ऑक्सीजन में, ठीक है, ये चीज हमें पता है। लेकिन हमें यहाँ पर हाइड्रोजन परऑक्साइड ना रिमूव करा के हमें क्या पहले रिमूव कराने हैं, हाइड्रोजन। तो क्या है, क्या ये जो है कंबाइंड करेगा विथ वाटर मॉलिक्यूल से और जनरेट करेगा हाइड्रोजन परऑक्साइड? नहीं। हाइड्रोजन पर H2 molecule जब आपके ऑक्सीजन मॉलिक्यूल से करते हैं तब जाके आपका हाइड्रोजन परऑक्साइड बनता है। सेकंड क्या है, use to break down hydrogen peroxide, नहीं। ट्रांसफर टू द माइटोकॉन्ड्रिया बिल्कुल नहीं। Transfer to the oxygen molecule बिल्कुल। जब आपका H2 प्लस O2 आपस में रिएक्शन करता है तो बनता है आपका H2O2 जो है आपका हाइड्रोजन परऑक्साइड। और फर्दर पेरोक्सिसोम में एक एंजाइम होता है कैटलेज, जिसे कैट इसका शॉर्ट फॉर्म है, जो आपका बनाता है वाटर प्लस ऑक्सीजन। तो ये रिएक्शन है इस तरीके से जो आपका ऑप्शन डी है वो एकदम करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें साइनाइड के बारे में है कि जो साइनाइड है, which one of the following organelles have the highest level of cyanide inside. तो इसका आंसर आपको पहले ही पता होगा, माइटोकॉन्ड्रिया। इसके लिए तो कोई जस्टिफिकेशन की जरूरत नहीं क्योंकि ये बहुत बेसिक से क्वेश्चंस हैं जिनके बारे में हम हमेशा पढ़ते आ रहे हैं। प्राइमरी फंक्शन ऑफ पॉलीसेकेराइड्स जो है attach to the glycoprotein animal cell is to. ये मैंने आपको बार बार बताया था जब हम पढ़ रहे थे प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बारे में। तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के ऊपर काफ़ी सारे प्रोटीन थे, स्पेशली मैं पेरिफेरल प्रोटीन की बात कर रही हूँ जहाँ पर आपके ग्लाइकोप्रोटीन थे और ग्लाइकोलिपिड्स भी थे। तो जो ग्लाइकोप्रोटीन थे वो कैसा था, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ये पेरिफेरल प्रोटीन और यहाँ पर एक टैग प्रेजेंट है काय का, आपका कार्बोहाइड्रेट का, और इस तरीके के जो प्रोटीन है दैट इज कॉल्ड ग्लाइकोप्रोटीन। तो ये जो प्रोटीन है ये स्पेसिफिक टैग, इनका क्या काम होता है, सेल सेल रिकग्निशन में। जब भी आप शुगर मोइटीज, ग्लूकोज की कार्बोहाइड्रेट, पॉलीसेकेराइड्स टर्म सुने कि सेल के ऊपर ये प्रेजेंट है, तो इनका काम सेल सेल रिकग्निशन में, एडिशन में, सेल सिग्नलिंग में होता है। बाकी ऑप्शन ये है कि फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन में बिल्कुल नहीं, मेम्ब्रेन फ्लूइडिटी में तो बिल्कुल नहीं, मेंटेन द इंटीग्रिटी कुछ नहीं, केवल सेल सेल रिकग्निशन में इनका काम होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये fill in the blank type एक क्वेश्चन है। ये हमने जो हमारा प्रीवियस हम बीटी के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे उससे मैं भी ये क्वेश्चन आया था। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? क्वेश्चन बता रहा है कि जी वन फेज में जो क्रोमोसोम थे वो कितने थे? 16 थे। तो उनने टोटल नंबर ऑफ क्रोमेटिड पूछ लिया गया है फाउंड इन मेटाफेज आपकी सेकंड। तो मैंने आपको पहले बताया था कि जी वन फेज में अगर नंबर ऑफ क्रोमोसोम 16 है तो ये जब आपका मियोसिस वन होगा तो यहाँ पर होमोलोगस क्रोमोसोम का सेपरेशन होगा, जिस वजह से आपके नंबर ऑफ क्रोमोसोम हाफ हो जाएंगे, तो 8 आपके क्रोमोसोम यहाँ पर हो जाएंगे। लेकिन जब हम मियोसिस सेकंड की बात करते हैं तो मियोसिस सेकंड में क्या होगा? मियोसिस सेकंड में ये 8 के 8 ही डॉटर सेल के पास जाएंगे। तो अगर 8 क्रोमोसोम है तो एक क्रोमोसोम के साथ 2 क्रोमेटिड हैं, तो आपका क्या होगा? 16 क्रोमेटिड यहाँ पर बनेंगी। लेकिन अगर यही क्वेश्चन आपसे मेटाफेज फर्स्ट में पूछते तो आपकी नंबर ऑफ क्रोमेटिड यहाँ पर 32 होती। लेकिन ये क्वेश्चन पूछा गया है मेटाफेज सेकंड में, तो मेटाफेज सेकंड मतलब मियोसिस सेकंड का पार्ट है मेटाफेज सेकंड। तो मियोसिस वन में वैसे भी आपका हाफ नंबर ऑफ क्रोमोसोम जो है वो सेपरेट हुआ है। एनाफेज वन में हमें पता है सेपरेशन ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम, और एनाफेज सेकंड में सिस्टर क्रोमेटिड सेपरेट होती है। इसीलिए यहाँ पर half number of chromosome separation होने की वजह से 16 से क्रोमोसोम रिड्यूस होके बचते हैं 8, और अगर आप क्रोमेटिड की बात करें तो वो टोटल होंगी 16, और ये बात कर रहा है मेटाफेज सेकंड की। तो इस तरीके से जो हमारी मियोसिस सेकंड के मेटाफेज में टोटल क्रोमेटिड होंगी 16, और ये अगेन उसके लिए एक्सप्लेनेशन है, तो आप इसको पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन जो है इसमें सेल सिग्नलिंग का क्वेश्चन है, G protein couple receptor cell signalling से ये क्वेश्चन पूछा गया है। इसमें कहा गया है कि the activation of phospholipase C, तो जो आपका फॉस्फोलाइपेज सी था उसका काम क्या था? वो पी आई पी टू के मॉलिक्यूल को क्लीव कर रहा था आई पी थ्री में और आपके डेग में डी ए जी। और ये जो आई पी थ्री है ये आपकी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में बाइंड होने वाले लाइगेंड गेटेड चैनल से बाइंड कर रहा था और कैल्शियम का क्या करवा रहा था, सिक्रेशन करा रहा था from the endoplasmic reticulum to the cytoplasm.
तो फॉस्फोलाइपेज सी जो है by ligand binding to the GPCR receptor, जो आपके कैल्शियम आयन कॉन्सेंट्रेशन है इज अ साइटोप्लाज्म इंक्रीज, वो किस वजह से हुआ है? अब ऑप्शन जो आपका फर्स्ट है वो कह रहा है कि decreased due to the blockage of IP3 gated channel on the endoplasmic reticulum, नहीं, ये ऑप्शन गलत है। Decreased due to the blockage of IP3 gated channel on plasma membrane, ये तो एकदम गलत है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे ये होता ही नहीं है। Increase due to the efflux of calcium from gated channel, IP3 gated channel on mitochondria, ये ये ऑप्शन सही था, लेकिन ये माइटोकॉन्ड्रिया पे नहीं होता है, ये ईआर पे होता है। नेक्स्ट क्या है, ये इंक्रीज होता है due to the efflux of sodium plus ion from IP3 gated channel ion on ER, at the same time जो इनफ्लक्स होता है कैल्शियम का from IP3 gated channel on plasma membrane. तो इस तरीके से जो आपका ऑप्शन डी है वो आपका करेक्ट ऑप्शन है और ये आपके लिए एक्सप्लेनेशन है। Next question match of the following है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इसको भी आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। इसमें आपसे पूछा गया है ट्रांसफेरिन बाइंड करता है आयरन से, ये तो हमें बिल्कुल पता है। तो सेकंड इंसुलिन की अगर आप बात करेंगे तो इंसुलिन क्या करेगा, अपटेक करवाता है ग्लूकोज का, क्योंकि लाइगेंड से बाइंड होगा। फिर आपके जो ग्लूट फोर थे जो बेसिकली आपकी सेल के अंदर थे, रिएक्शन होगा और ग्लूट फोर ट्रांसपोर्टर जो थे वो सेल की एपिकल सरफेस पे जाके अटैच्ड होंगे और आपका क्या होगा, ग्लूकोज का इंटेक होगा, ब्लड में ग्लूकोज का लेवल कम होकर सेल के अंदर जाएगा। फिर आपका जो आर है वो पूछ रहा है माइक्रोग्लोबिन, तो माइक्रोग्लोबिन क्या है, वाइंड करते हैं आपके जो माइक्रोग्लोबिन है वो आर फोर्थ है, मतलब ये है प्रोटीनेज इनहिबिटर। वहीं पर अगर आप फाइब्रोनेक्टिन की बात करें तो ये क्या है, सबस्ट्रेटम है, मतलब जो सेल्स अटैचमेंट जो आपका एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स में फाइब्रोनेक्टिन पाए जाते हैं जो सेल को अटैचमेंट प्रोवाइड कराते हैं। तो इस तरीके से जो आपका ऑप्शन ए है वो आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन 2018 में पूछा गया था, ये भी बहुत बेसिक क्वेश्चन है। इसमें जो जेनेटिक डिसऑर्डर है, सॉरी, जो आपका जेनेटिक डिसऑर्डर है टेसच डिजीजेस, इसके बारे में पूछा गया है कि ये काहे का जेनेटिक डिसऑर्डर है। तो ये लाइसोसोम से एसोसिएटेड जेनेटिक डिसऑर्डर है, जहां पर एक एंजाइम होता है हेक्सा एमिनाडाइडेज ए, तो ये क्या करता है, इसमें बेसिकली एबनॉर्मल फंक्शनल जो है क्रिएट हो जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें से कौन सा कैरेक्टर है जो कैंसर सेल को जस्टिफाई नहीं करता? तो क्या कैंसर सेल्स में मोटिलिटी होती है, मतलब वो एक स्थान से दूसरे स्थान तक माइग्रेट कर सकते हैं? तो बिल्कुल। लॉस ऑफ कॉन्टैक्ट इनिबिशन भी कैंसर सेल में हो जाता है, लॉस ऑफ कॉन्टैक्ट इनिबिशन या डेंसिटी इंडिपेंडेंट फिनोमिना यहाँ पर हो जाता है। ये डिक्रीज करते हैं एपोप्टोसिस को। और अनकंट्रोल्ड मियोसिस, अनकंट्रोल्ड माइटोसिस होता तो बिल्कुल, क्योंकि मियोसिस नहीं करता। कैंसर सेल क्या करता है, आइडेंटिकली सेल का जो है वो प्लोरिफरेशन कराता है। मतलब अगर कोई सेल है उसके पास टू एन क्रोमोसोम होंगे तो बनने वाली जितनी भी सेल्स रहेंगी सबके पास two N two N diploid diploid ही होगा, ये कभी हैप्लॉइड नहीं बनाता है। तो ये क्या करता है, माइटोसिस करता है, ना कि मियोसिस। तो इस तरीके से ये जो ऑप्शन आपका फोर्थ है वो गलत आंसर है। तो जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया है उसके अकॉर्डिंग जो आपका ऑप्शन डी है वो करेक्ट आंसर।
नॉलेज का दामन छूना हुआ आसान, फिर चाहे हो लेक्चरशिप या पीएचडी का अरमान।
हमारे पास है आपके हर एक मुश्किल का समाधान, हम पूरा करवाएंगे आपका हर वो अरमान।
Vedemy लेकर आया है detail course for CSIR 2024 examination। मिलेगा यहां आपको सब कुछ।
न्यू पैटर्न के lectures, one to one doubt clearing session, PDF notes और भी बहुत कुछ।
Vedemy, क्योंकि हर सपना हमारा है अपना। Enroll now and visit Vedemy website and download the app from Play Store.
Use करिए code VED20 for getting the 20% discount. Vedemy, educating you.
Vedemy, educating India.